आज हम बनाएँगे Milk Suji Halwa. सूजी को हम मिल्क के साथ बनाएँगे, यानी दूध के साथ। इससे हमारा टेस्ट और भी स्वाद बढ़ाएँगे, इसलिए आज हम दूध के साथ बना रहे हैं। आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये हमने एक बाउल लिया, उसमें हम डालेंगे एक कप सूजी, एक कप दूध। जिस कप से हमने सूजी लिया उसी कप से ही हमने दूध ऐड किए और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और ये हमारा मिक्स हो गया है। अब इसे हम ढक के रख लेंगे। और चलिए किचन की ओर। ये हमने गैस ऑन करके कढ़ाई गरम कर लिए। हाफ चम्मच उसमें डाल दिए घी। घी को थोड़ा गर्म होने देंगे और इसमें हम डाल लेंगे ड्राई फ्रूट्स यानी काजू और बादाम। इन दोनों को हम भून लेते हैं। और ये हमारे भुन गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे किशमिश। किशमिश को हमने बाद में इसलिए ऐड कर रहे हैं ताकि ये जल्दी भुन जाता है, इसीलिए हमने बाद में किशमिश को ऐड किए। और ये हमारा भुन गया है, इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे। और उसी कढ़ाई में हमने फिर दोबारा दो बड़े चम्मच घी डालेंगे। और जो सूजी हमने भिगो के रखा था दूध के साथ उसे हम डाल लेंगे और घी में अच्छे से भून लेंगे। और ये हमारा देखिए सूजी भुन गया है। अब इसमें और दूध ऐड कर लेंगे और इसमें दूध ऐड करते हुए अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसे कवर कर लेंगे आठ से दस मिनट तक। फिर इसमें ऐड करेंगे हम केसर के धागे। हमने भिगो के रखा था। केसर के धागे डालने से उसे और खुशबू और टेस्ट भी और बढ़ाएँगे, इसलिए हमने केसर के धागे को डाले। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें ऐड करेंगे हाफ चम्मच इलायची पाउडर। इलायची पाउडर ऐड करते हुए फिर उसको हम दोबारा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें फिर और डाल लेंगे हम दो छोटे चम्मच रोज वाटर यानी गुलाब के जल। और इसे फिर दोबारा हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड कर लेंगे हाफ चम्मच चीनी यानी शुगर। और जो ड्राई फ्रूट्स हमने भून के रखा था उसे हम डाल लेंगे। आधा हमने ऐड किया, आधा हमने रख लिया ताकि बाद में हम इसे गार्निश करेंगे। और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
और ये हमारे मिक्स हो गया। इसे फिर और चार पाँच मिनट के लिए हम कवर करके रख लेंगे। चार पाँच मिनट बाद फिर इसका कवर हटाएँगे हम। और ये देखिए, इसे हमारे कितना अच्छे बन के तैयार हो गया है हलवा। आप चाहे तो इसमें आप और घी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हमें घी की तो ज़रूरत नहीं है। अगर चाहते हैं तो आप और ऐड कर सकते हैं। और इसे हम गैस ऑफ़ करके निकाल लेंगे। एक बाउल में हम निकाल लेते हैं। और ऊपर से जो ड्राई फ्रूट्स हमने बचा के रखा था उसे हम गार्निश कर लेंगे। और ये हमारे बन के तैयार हो गया है मिल्क वाले हलवा। आई होप कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी। हमारे इस तरह के और नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। हमारे वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.